अस्सलामुअलैकुम। प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी सुगम भारती सातवीं कक्षा की पहली इकाई का पाठ वार्षिक उत्सव पढ़ेंगे, जो एक पत्र के रूप में है। नागपुर, दिनांक सात जनवरी 2017। प्रिय मित्र संजय, नमस्कार। प्यारे दोस्त संजय, आदाब। तुम्हारा पत्र मिला, आपका खत मौसूल हुआ। तुम्हारे विद्यालय में संपन्न हुए वार्षिक उत्सव का वर्णन पढ़कर बहुत आनंद आया। आपके स्कूल में जो सालाना जलसा मुनक़्क़िद किया गया था, उसके बारे में पढ़कर बहुत खुशी हुई। दो दिन पूर्व हमारे विद्यालय में भी वार्षिक उत्सव बड़ी धूमधाम से संपन्न हुआ। दो दिन पहले हमारी स्कूल में भी सालाना जलसा बड़ी धूमधाम से मनाया गया। इस समारोह के अध्यक्ष एक भूतपूर्व सैनिक थे और इस प्रोग्राम के जो सदर थे वो साबिक फौजी थे। मुख्य अतिथि के रूप में महापौर पधारी थी। मेहमान खुसूसी के तौर पर सदर बल्दिया आई थी। इस और इस अवसर पर अनेक रोचक कार्यक्रम संपन्न हुए। इस मौके पर मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम मनाए गए। सातवीं कक्षा के विद्यार्थियों ने सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत किया। हफ्तम जमात के तलबा ने तहज़ीबी व सकाफ़ती प्रोग्राम पेश किए। इनके द्वारा भारत के सभी प्रदेशों की सांस्कृतिक झांकियाँ प्रस्तुत की गई। उन्होंने भारत की मुख्तलिफ़ रियासतों की झलकियाँ पेश की। विद्यार्थियों की विविध वेशभूषा ने दर्शकों की वाह वाह वाही लूटी। तलबा की तलबा ने जो मुख्तलिफ़ किस्म के लिबास पहनकर देखने वालों का मन जीत लिया। विभिन्न खेलों की स्पर्धाएं भी संपन्न हुई। मुख्तलिफ़ खेलों के मुकाबले भी मुनक़्क़िद की गए। इस अवसर पर वर्ष भर की विविध प्रतियोगिताओं एवं उपक्रमों में विजयी विद्यार्थियों और उनके अभिभावकों को पुरस्कृत एवं सम्मानित किया गया। इस मौके पर साल भर में जितने भी मुकाबले मुनक़्क़िद किए गए थे, सरगर्मियाँ मुनक़्क़िद की गई थी, उन मुकाबलों में इनाम पाने वाले बच्चों को इनाम दिया गया।
इन विद्यार्थियों के मार्गदर्शक शिक्षक शिक्षिकाओं को भी सम्मानित किया गया और जिन असातिज़ा ने उनकी रहनुमाई की थी, उनको भी एजाज़ से नवाजा गया। वार्षिक उत्सव के उपलक्ष्य में आकर्षक रंगोली की प्रदर्शनी लगाई गई। सालाना जलसे के मौके पर रंगोली की मुकाबले भी मुनक़्क़िद किए गए। स्वादिष्ट व्यंजनों की प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया गया था और खाने की मुकाबलों का भी इनेकाद किया गया था। इनमें विद्यार्थियों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इस प्रोग्राम में, इन मुकाबलों में तालिब इल्मों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इन सभी की अतिथि महोदया एवं अध्यक्ष जी ने मुक्त कंठ से सराहना की। मुकाबले में हिस्सा लेने वालों के की महोदया, अतिथि महोदया यानी मेहमान खुसूसी और सदर ने, प्रोग्राम के सदर ने भी बहुत तारीफ़ की। मुख्य अतिथि ने अपने भाषण में विद्यार्थियों को प्रतियोगिताओं में प्राप्त सफलता पर बधाई दी। मेहमान खुसूसी ने अपनी तकरीरों में जिन बच्चों ने मुकाबलों में इनामात हासिल किए थे, उनको मुबारकबाद दी। उन्होंने अपने विद्यार्थी जीवन की कई घटनाएँ सुनाई और उन्होंने अपने तालिब इल्म के ज़माने की बहुत सारी बातें और वाक़यात उनको सुनाया। मुख्य अतिथि ने बच्चों को बताया कि वे अपने माता पिता और गुरुजनों की प्रत्येक बात ध्यान से सुने और उनका पालन करें। मेहमान खुसूसी ने बच्चों को बताया कि वो अपने वालिदैन और असातिज़ा की हर बात पर ध्यान दे और उनकी सुनी हुई बातों पर अमल करे। विद्यालय में सीखी गई बातें उन्हें हमेशा संबल देती रहेंगी। स्कूल में सीखी हुई बातें उनको अगली ज़िंदगी में रहनुमाई यानी आधार देंगी। समारोह के अध्यक्ष ने विद्यालय की रचनात्मक गतिविधियों की प्रशंसा की और कहा, देश होगा तभी बलवान जब बलिदान देगा हर नौजवान। अध्यक्ष मुकाबले के जो सदर थे, उन्होंने स्कूल की जो सरगर्मियाँ थी उसकी बहुत तारीफ़ की और कहा और बच्चों से कहा कि देश तभी बलवान यानी ताकतवर होगा जब इस देश का हर नौजवान बच्चा अपनी कुर्बानी देगा। उन्होंने विद्यार्थियों को देश एवं समाज के लिए त्याग करने हेतु तत्पर रहने के लिए प्रेरित किया और उन्होंने तालिब इल्मों से अपने देश और समाज के लिए कुर्बानी देने के लिए हमेशा तैयार रहने के लिए कहा।
हिंदी के महत्व को बताते हुए समझाया कि इसका प्रयोग अनुवाद, संचार माध्यम, फिल्मों एवं संपर्क भाषा के रूप में बढ़ रहा है। और हिंदी की अहमियत को बताते हुए उन्होंने समझाया कि इसका इस्तेमाल रस्म रसाइल के ज़राए में, फ़िल्मों में और दूसरी ज़बानों में बढ़ रहा है। आपको हिंदी का अध्ययन करना ज़रूरी है। आपको हिंदी का पढ़ना बहुत ज़रूरी है। मुझे विश्वास है कि वार्षिक उत्सव समारोह का वर्णन पढ़कर तुम्हें आनंद होगा। फिर देखो यहाँ पर अविनाश कहता है कि मुझे विश्वास है, मुझे भरोसा है कि सालाना जलसे का बारे में सुन पढ़कर आपको बहुत खुशी हुई होगी। चाचा जी और चाची जी को मेरा प्रणाम कहना। चाचा जी और चाची को मेरा सलाम आदाब कहना। बहन स्वाति को मेरा स्नेह और स्वाति को मेरा प्यार। तुम्हारा मित्र अविनाश, तुम्हारा दोस्त अविनाश।